Verify whether 2 and 0 are zeros of the polynomial x square minus 2x. Super simple. हमें ये फाइंड आउट करना है कि 2 एंड 0 इस पॉलिनोमियल के ज़ीरोज़ हैं या नहीं। मतलब x की वैल्यू 2 या 0 डालूं अगर मैं यहाँ पे इस पॉलिनोमियल में तो क्या इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी? तो जिसके लिए इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी वो इस पॉलिनोमियल का ज़ीरो हो गया, ठीक है। जैसे कि सबसे पहले हमें टू के लिए इसको टेस्ट करना है, ठीक है। तो x की जगह मैंने टू डाल दिया तो यानी कि ये क्या हो गया, two square minus two into two, x की जगह मैंने टू डाल दिया तो ये कितना हो गया, two square is four minus four which is zero. तो दैट इज़ राइट, टू जो है वो इसका एक ज़ीरो हो गया। ओके, अब हम ज़ीरो के लिए चेक करते हैं इसको। अगर x की वैल्यू ज़ीरो हो तो क्या होगा, तो ये हो जाएगा zero square minus two into zero which is equal to zero minus zero that is zero. तो इसका मतलब ज़ीरो भी इसका एक ज़ीरो है। ओके, आई होप आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं हो रही कि ज़ीरो इसका ज़ीरो है क्या, क्या मतलब। मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक नंबर, कोई भी एक नंबर ज़ीरो वन टू थ्री फोर, कोई भी नंबर एक पॉलिनोमियल का ज़ीरो तब कहलाता है जब उसकी वैल्यू पॉलिनोमियल में जब पुट करें तो पॉलिनोमियल की वैल्यू ज़ीरो हो जाए, ठीक है। तो जिस नंबर के लिए पॉलिनोमियल की वैल्यू ही ज़ीरो हो जाती है उसको हम बोलते हैं zero of the polynomial. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.